हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो date sheet आ चुका है। थोड़ा सा मैंने इस वीडियो में सेमेस्टर 3 के लिए है स्पेशली ये वीडियो, और उनके date sheet को देखते हुए थोड़ा सा एक एनालिसिस हम इस वीडियो में देखेंगे कि जो date sheet आ गया है उसके ऊपर हमें कैसे काम करना है, किस तरीके से हमें आगे स्ट्रेटेजी बना लेना चाहिए। आ, क्योंकि सेमेस्टर 2 में आपने देखा कि कितनी प्रॉब्लम हो गई थी हमें, तो उसके अकॉर्डिंगली सारी बात करेंगे। तो सबसे पहले आप देखोगे मेरे सामने ना, मैंने बाकी टेलीग्राम और हमारे एप्लीकेशन में भी ये date sheet जो है आपको चैट में डाल दिया है और टेलीग्राम पे भी मैंने डाल दिया, आप जाओगे इजीली मिल जाएगा। ये b.com प्रोग्राम का date sheet है। अब मजे की बात करूँ ना तो b.com प्रोग्राम में हमारे माइंड में क्वेश्चन आता है, सर b.com प्रोग्राम में तो बहुत सारी चीज़ें होती है। सर जैसे कि b.com प्रोग्राम के अंदर आपका क्या-क्या होता है, एक रेगुलर, एक है एनसी वेब और एक है sol जिसे बोल देते हो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, ठीक है। तीनों के लिए ही कॉमन date sheet है। आप बातों को समझिएगा। कुछ बच्चों का कहना है सर date sheet आ गया तो आप देखिए पेपर कितने दिए उन्होंने, मैं सेमेस्टर 3 की बात करता हूं तो 1 2 3 और एक पेपर शो नहीं हो रहा, मतलब कि 4 टोटल। और सेमेस्टर 1 का देख लो, 1 2 3। मैंने पूरा date sheet ऑल्दो यहाँ पे दिखाया नहीं, वो आप देख लोगे। मैं बस आपको इतना बताना चाहता हूं कि date sheet डिजाइन कैसे है और इसको गलत ना लें। सबसे पहली बात, ये जो date sheet है ना, ये है हमारा टेंटेटिव date sheet. सर काफी बच्चों का कहना होता है सर टेंटेटिव का मतलब कि ये date sheet आप पढ़ाई स्टार्ट कर दो, हम इस दिन एग्जाम लेने वाले हैं और मोस्ट प्रोबेबली इस दिन हो सकता है। जैसे 19 से स्टार्ट है हमारा, तो हो सकता है 19 हो जाए, हो सकता है 20 हो जाए और हो सकता है 15 हो जाए। तो मैं मोटा-मोटा एक 20 तारीख से मान के चल रहा हूँ, हमारा एग्जाम ना 20 तारीख से स्टार्ट है, ठीक है। पहला पेपर 19 को है, तो पहले पेपर की बात नहीं बात करते हैं। इसके बाद जो सेकंड पेपर है ना, semester 3 की बात कर रहा हूँ, इसके बाद सेकंड पेपर आपका आ रहा है 26 को। तो काफी बच्चों ने पता है क्या करा है, हिसाब लगा लिया है कि बहुत दिन की छुट्टी पड़ गई कि 19 के बाद 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26। अगला एग्जाम जो है ना वो सीधा 29 को है और फिर उससे अगला एग्जाम और भी लेट है हमारा, ठीक है ना। तो काफी बच्चों ने इस तरीके से कैलकुलेशन कर लिया। ये सिर्फ date sheet आया है आपके 4 एग्जाम के, बाकी के जो आपके एग्जाम है वो कहीं इसी के बीच में वो एडजस्ट कर रहे होंगे। तो पहली बात तो आपको एग्जाम में इतने दिन की छुट्टी नहीं मिल रही है, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट हो रहा होगा। पहला पेपर बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है। मैं बच्चों को कहूँगा भाई फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स अच्छे से पढ़ना, क्योंकि ग्यारहवीं वाली स्टैटिस्टिक्स बिल्कुल नहीं है। काफ़ी बच्चों का मिथ्य होता है, जैसे आपने एक गलती करी थी कि हमारा जो कॉर्पोरेट अकाउंट है वो ट्वेल्थ वाला ही अकाउंट्स है, और जब पेपर आया तो मेरे से अच्छे से आप जानते हो कि वो पेपर का लेवल क्या था और पेपर क्या था, ट्वेल्थ वाली कंपनी अकाउंट था या कहीं उससे आगे बढ़ के था, ये आप अच्छे से जानते हो। तो पहली बात, आप इसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। मैं हर बच्चों को बोलूँगा कि भैया ये इंपॉर्टेंट है, और आपको एक बार पेपर रुक जाता है ना तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है हमें आगे चल के, इन द सेंस के हमारे सारे पेपर रुकने के बाद फिर आगे बर्डन बढ़ जाता है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप अभी से ही M B A, C A, C S की तैयारी करोगे तो अभी से अलर्ट रहना है आपने, ठीक है। इसके बाद सेमेस्टर वन वालों का भी date sheet आ गया है सर, एक और तीन दोनों का ही है। तो वन वाले भी देखो, वन वाले बच्चे अभी कुछ दिनों तक ख्याल में खो रहे हैं, उनको लगता है अभी तो कॉलेज स्टार्ट हुआ है, एडमिशन का लास्ट डेट है। उनके साथ क्या होगा, जो सीनियर देखेंगे ना वीडियो कमेंट में डाल देना कि भाई वन वालों पढ़ लो, हमें पता है कितने पूरे फंस गए थे हम। तो वन का पहला पेपर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, जिसको बिजनेस स्टडी कह लो, और ये फाइनेंशियल मैनेज दूस, दूसरा पेपर है आपका। कहने को दूसरा है, हो सकता है ये तीसरा चौथा भी हो, बीच में कोई पेपर पड़ जाए। तो ये बिल्कुल आपके लिए न्यू सब्जेक्ट है, तो आप इसको भी अच्छे से पढ़ें, ठीक है ना। ऑल्दो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ना न्यू बिल्कुल फ्रेश चैप्टर स्टार्ट होने वाला है, कब से? आ, आज डे है नेक्स्ट यानी फ्राइडे से बिल्कुल न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा, जिसका पीछे से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। इसके बाद बिजनेस लॉ, ये सेमेस्टर वन का है, और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग ये आपका semester 3 का है, और फाइनेंशियल अकाउंट दो जनवरी को गया, ये दैट इज आपका सेमेस्टर वन का पेपर है। तो ओवरऑल date sheet ये हमारी आई हुई है। अब बात करते हैं सर सिर्फ प्रोग्राम के बाद, अब हम बात कर लेते हैं b.com प्रोग्राम वालों का कि ये date sheet आया है, इस टाइम को हम यूटिलाइज कैसे करें, क्योंकि बीच में अगर मैं हॉलीडेज की बात करूं तो काफ़ी सारा है, दशहरा है, दिवाली है, छठ पूजा है, क्रिसमस है, न्यू ईयर है, और भी भैया दूज है, गोवर्धन, मतलब पूरा फेस्टिवल ही फेस्टिवल है। सितंबर से अक्टूबर के मंथ और नवंबर के मंथ में इस बार फेस्टिवल ज़्यादा जा रहा है, जो मैंने देखा है। तो सर हम अगर ओवर ओवर ऑल आइडिया ले हम, तो ओवरऑल आइडिया अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास टोटल टोटल मिला के अगर टाइम कैलकुलेट करें ना तो कितने दिन बचते हैं आप भी देखो और उस चीज़ को समझना। देखो सितंबर आज की डेट तो मान लो तेरह है, मैं पंद्रह दिन मान लेता हूँ सितंबर अक्टूबर, और यहाँ पे मान लेता हूँ बीस दिन, तो टोटल ना हमारे पास सौ दिन है।
अब देखो इस चीज को आप अभी से फोकस करोगे तो बढ़िया रहेगा। अब मानने वाले बच्चे अभी से फोकस करेंगे, नहीं मानने वाले बच्चे फिर प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। ये दोनों के लिए कह रहा हूं, ये मैंने गलती से लिख दिया सेमेस्टर 5, ये किसके लिए सर? semester 3 वाले बच्चे भी फोकस करें और 1 वाले भी, दोनों ही बच्चे फोकस करें। 3 वाले बच्चों से मुझे उम्मीद है कि पहले से ही फोकस करके रहेंगे, क्योंकि 2 सेमेस्टर में उनका देख चुके हैं क्या रहता है एग्जाम के टाइम पे। 1 वाले बच्चों को नहीं पता है तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा कि भैया 1 वाले बच्चे आप पहले से अलर्ट हो जाओ, नहीं तो हाल बहुत बुरा हो जाता है एग्जाम के टाइम पे। टोटल हमारे ना 7 पेपर हैं, 7 एग्जाम है। अगर मैं एग्जाम की बात करूं तो कितने पेपर हैं हमारे? टोटल हमारे 7 पेपर है। अगर हम ध्यान से फोकस करें ना इन 7 पेपर में, तो आपको एक पेपर में पता है कितने दिन मिलता है? अगर मैं 100 दिन को 7 दिन में डिवाइड कर दूं तो आपको लगभग लगभग आपका 12 दिन के आसपास, 12 या फिर मान लो पंद्रह, चौदह पंद्रह दिन का मैं मान लेता हूं एक सब्जेक्ट के लिए आपको कितने दिन का टाइम मिल रहा है? 14 डेज का मिल रहा है। अगर हम डेज में डिवाइड करें तो आप देख रहे हो कि आपको एक सब्जेक्ट को खत्म करने के लिए मात्र 14 दिन, क्योंकि 7 पेपर है और 100 दिन है, 14 को आप 7 से इंटू करोगे 98, 14-15 दिन जो भी है मान सकते हो। लेकिन सर हमें पढ़ना कैसे है? हमारे पास जो कोर सब्जेक्ट है, देखो दूसरे भी सब्जेक्ट को फोकस करना है। कोर सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं सर? बिजनेस स्टैट्स है, और मैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे भी लेके आऊंगा, अभी मैं ओवरऑल बता रहा हूं। एफएम है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, और एक principle of micro economics, principle of micro economics, ठीक है, ये 3 सब्जेक्ट है। और एक और सब्जेक्ट है हमारा stat FM principle of mark economics. 3 subject हो गए, एक सब्जेक्ट रह गया, क्या रह गया सर देख लेते हैं। आ, हाँ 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 हाँ, स्टैट्स हो गया, एफएम हो गया, एफए, एक सब्जेक्ट मेरे माइंड से स्किप हो गया एकदम से, जो कोर है, कोर का देख लेते हैं। इसमें कोर का 3 ही पेपर का दिया date sheet इन्होंने, एक तो इन्होंने थोड़ा सा आधा अधूरा date sheet भी दिया। हम्म, दोनों में तो सेम ही है। एक मिनट अभी बता देते हैं। ओके, इसमें पूरा दिया है, ठीक है। एक ये बिजनेस मैथमेटिक्स हो गया और एनवायरमेंटल साइंस है, ये तो ऑप्शनल है, लॉ है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट।
नहीं ठीक है, मैं थोड़ा सा अ, सेमेस्टर पाँच आ गया था, चार सब्जेक्ट आपके तीन सब्जेक्ट ही तो कोर होते हैं और यही तो तीनों हैं, तो ये तीन सब्जेक्ट आपके कोर हैं, ठीक है। इसके अलावा चार सब्जेक्ट और है, मैं उसके लिए बॉक्स बना लेता हूँ। अब मैं सब्जेक्ट का नाम नहीं लिख रहा, क्यों नहीं लिख रहा? क्योंकि हर बच्चे का अपना अलग-अलग सिनेरियो है। तो इस कहानी के अंदर इस तरीके से देखा जाए तो हमारे टोटल सात सब्जेक्ट है। जो सब्जेक्ट नहीं है वो अपने हिसाब से बच्चे ना उसके अंदर माइंड में सोच लेना कि भैया ये सब्जेक्ट है, इसकी ऐसे तैयारी करेंगे, क्योंकि तीन बाकी सब्जेक्ट का नहीं बता सकते ना, क्योंकि हर बार चेंज हो जाता है, ठीक है। तो आज हम देखेंगे कि किस तरीके से टाइम को यूटिलाइज किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ पे सभी तरीके के बच्चे हैं, ज़्यादातर बच्चे जॉब वाले भी हो सकते हैं, सेमेस्टर तीन वाले, एक वालों ने तो जॉब नहीं ज्वाइन किया होगा, तीन वाले कर लेते हैं, या फिर कोई एनी अदर वर्क कर रहे होंगे वो, ठीक है, या एनी अदर कोर्स कर रहे होंगे, सी ए सी एस में भी बहुत सारे बच्चे लग जाते हैं। तो आपको कितना कितना टाइम देना चाहिए और अभी से दोगे तो जाके बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। लास्ट में सोचोगे ना कि दस दिन में ख़त्म कर देंगे या पाँच दिन में ख़त्म कर देंगे, अगर आप ये सोच रहे हो फिर तो आप जीनियस हो। अगर ये सोचते हो लास्ट के तीन दिन में चार दिन में ख़त्म कर देंगे, और उस टाइम पे आप एग्जाम कैसे देते हो, मतलब आप खुद सोचना, अगर आप एक हफ्ते में सिलेबस ख़त्म कर रहे हो तो आप कभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि आपके इतने मार्क्स आएंगे। ट्वेल्थ में जब आप एग्जाम दे के आते थे तो आप बोलते थे भाई इसमें तो नाइन्टी मार्क्स आ जाएंगे, इसमें तो अस्सी नंबर आ जाएंगे, लेकिन इसमें नहीं बोल पा रहे क्योंकि आपको ही पता है कि भाई कर दिया है लेकिन क्या करा है पता नहीं, तो वो कहानी नहीं। तो डेली बेसिस पे अगर मैं बिजनेस स्टैट्स की बात करूँ ना तो मैक्सिमम आपका पचास से साठ घंटे, पचास से साठ घंटे में ये खत्म हो जाता है। मैं आवर भी डिवाइड कर देता हूँ। एफएम मैं गारंटी देता हूं कि ये फोर्टी टू फिफ्टी आवर अच्छे से रेगुलर क्लास करोगे तो ये खत्म हो जाएगा। स्टैट्स थोड़ा सा लेंदी है। प्रिंसिपल ऑफ एक माइक्रो एक, आ, मैंने इकोनॉमिक्स लिख दिया, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है ये, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, ओहो, इसके अंदर मान लीजिए हार्डली बीस से तीस घंटे, मैं मैक्सिमम मैक्सिमम ले रहा हूं। और जो बाकी सब्जेक्ट्स है ना, और भी बाकी सब्जेक्ट्स है, हर किसी के लिए मैं पच्चीस पच्चीस घंटे ऑन एन एवरेज पच्चीस और तीस घंटे का मैं स्लॉट बुक कर लेता हूँ, ठीक है ना, तीस घंटे का स्लॉट बुक कर लेता हूँ। तो अल्टीमेटली हम पहले तो ये डिसाइड कर लेते हैं कि भैया पूरे टोटल में कितने घंटे में सारा सिलेबस खत्म हो जाएगा। और ये जो आवर लिखा है सब चीज मिला के, आपको पढ़ना, वीडियो देखना, या फिर कहीं कोचिंग ले रहे हो वहां पे कोचिंग जाना, वो सब कुछ मिला के इतने आवर में खत्म हो जाएंगे आपके। तो आपके टोटल अगर मैं काउंट करूं पचास और पचास सौ घंटे, एक सौ तीस घंटे और एक सौ अस्सी घंटे, और 200 घंटे यानी 220 से 30 घंटे हमारे टोटल लगेंगे। यानी 100 दिन हमारे पास है और टोटल जो लग रहे हैं ना अप्रॉक्स 230 घंटे का हमारा टाइम लग रहा है। मैं पूरा डिटेल लेके चल रहा हूं, आप भी समझिएगा इस बात को। इसका मतलब सर अगर एक दिन में हम ढाई घंटे भी पढ़ते हैं तो टोटल हम 100 दिन में कितने घंटे पढ़ पाएंगे सर? 250 घंटे पढ़ पाएंगे। तो ये तो बहुत अच्छा नंबर आ गया हमारे पास, यानी हमारे पास 250 घंटे पढ़ सकते हैं। तो यानी आपको टोटल हर दिन कितने घंटे निकालने हैं आपको स्टडी के लिए? 2 से 3 घंटे का बीच का मान के चलिए, यानी पर डे निकालना है। अब ये पर डे कब कब निकाला जा सकता है? देखो जॉब है, वर्क है, तो आप सबसे अच्छा देखिए कुछ बच्चों का काम क्या होता है सुबह पढ़ना, कुछ बच्चों का लगता है कि शाम को पढ़ लेते हैं, कुछ बच्चे कहते हैं कि हमें रात में अच्छा लगता है पढ़ना, और कुछ बच्चे जॉब कर रहे हैं तो उनको टाइम नहीं मिल पाता। तो जो स्टूडेंट जॉब कर रहे हैं उनके लिए पहले मैं बता दूं, जो बच्चे जॉब कर रहे हैं, यानी आपको एक ही आइडिया तो लग गया कि भाई हमें 2 से 2.5 घंटे पढ़ने ही पढ़ने हैं, ठीक है। अब सबसे पहले जो बच्चे जॉब कर रहे हैं, कोई भी एनी काइंड ऑफ जॉब कर रहे हैं, तो वो अपने टाइमिंग को ना हमेशा मॉर्निंग का रखें, हमेशा मॉर्निंग। और सर हर किसी का जॉब ना 9 बजे के बाद ही स्टार्ट होता है, घर पे बैठ के आपने पढ़ना है, तो हमेशा मॉर्निंग का रखें। और टाइमिंग देखो हर किसी का जॉब का टाइमिंग अलग होता है, मैं मॉर्निंग का, आप 6 बजे उठने का आदत डालिए प्लीज। 6 टू आप 8:30 तक स्टडी करिए, उसके बाद अपने जॉब की तैयारी करिए। शाम की टेंशन छोड़ दीजिए कि जाना है, क्योंकि पता है क्या होता है, आप पढ़ रहे हो, आप कोई चीज होता है खत्म करना और कोई चीज होता है सीखना। खत्म करने को मैं रात का भी टाइम दे देता, क्योंकि सुबह सुबह आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश रहेगा, ऑफिस का कोई बर्डन नहीं रहेगा। और जब आप पढ़ के जाओगे ना तो बिलीव करना आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ आज हमने कुछ अच्छा काम किया है। अब इस काम को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस काम को करने के लिए आपको नाइट में जल्दी सोना पड़ेगा। मैंने कहा छह बजे उठ, अ, छह बजे उठना अच्छी बात है और 6 बजे आपको उठना चाहिए, लेकिन उससे पहले आपको सोना भी चाहिए। आपको हार्डली टू हार्डली आप अगर 11 बजे तक, इससे ज्यादा मत जाना, 11 बजे रात को सो जाओ तो बड़े आराम से 6 बजे उठ सकते हो। हालांकि 10 बजे सो जाओ तो और अच्छी बात है, आपके हेल्थ के ऊपर ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है ना। तो आप 10 से 11, हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या चल रही है, इवन दो, अ, कई बार मुझे भी ऐसा लग जाता है, आप अकेले नहीं, मैं अपने आप को भी इंक्लूड करता हूँ कि कई बार रात में अचानक से आंख खुलने के बाद नींद नहीं आती है ना, और फिर जब नींद नहीं आती तो हम बहुत सारे माइंड के अंदर कैलकुलेशन सोच चलती रहती है, उसके बाद भी नींद नहीं आती तो हम फोन उठा लेते हैं अपने पास। सबसे पहली गलती हम क्या करते हैं, फोन उठा लेते हैं। फोन उठाने के बाद फिर हम क्या करते हैं, हम, आ, शॉर्ट्स देखने लग जाते हैं या रील देखने लग गए, कुछ ना कुछ लग जाते हैं, और उसके अंदर हमें पता ही नहीं चलता 2 बज गए। और 2 बजने के बाद सुबह 6 बजे उठना पॉसिबल नहीं है, उससे आपकी हेल्थ भी खराब हो जाएगी, आप जबरदस्ती करोगे तो बहुत दिक्कत आएगी। तो आपको सबसे पहले आपको सोने का सही टाइम पे आदत डालना पड़ेगा, उठना अपने आप हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरी चीज, सर इस बीमारी से कैसे बचा जाए? इस बीमारी से बचने का मेरे हिसाब से तो तरीका है, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस भी आते हैं जिसके अंदर ना आप फोन किसी का इमरजेंसी में आएगा रिसीव तो कर पाओगे, लेकिन फोन के अंदर कोई फंक्शन एक्टिविटी नहीं कर पाओगे। जैसे मेरे पास फोन है, एक सिंपल सा फोन है वन प्लस का, इसमें एक जेन मोड करके है, तो मैं जब परेशान हो जाता हूँ ना, लगता है ना मैं आधे घंटे से ज़्यादा कुछ काम करने लग गया, तो मैं फ़ोन को जेन मोड पर डाल देता हूँ सीधा तीन घंटे के लिए। अब फिर आधे घंटे के बाद मेरा मन करता है यार फ़ोन में क्या हुआ, तो मैं खोल ही नहीं सकता, फ़ोन स्विच ऑफ कर दूं, कुछ भी कर दूं, फ़ोन नहीं खुलेगा। वो वो तीन घंटे के लिए गया। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हो, किसी का कॉल आएगा रिसीव कर लोगे, और मैसेज आएगा मैसेज पढ़ लोगे, मैसेज कर नहीं सकते आप, इस बात का ध्यान रखिएगा। कोई इमेज क्लिक करना है इमेज क्लिक कर लोगे, टॉर्च तो बहुत अच्छा मेरे को फीचर लगा। आपने तीन घंटे के लिए ब्लॉक कर दिया, और ये काम आप पता है कब करो, ये दस बजे कर दो ब्लॉक तीन घंटे के लिए। तो अब आप फोन उठाओगे भी ना, और एप्लीकेशन है आप ढूंढ लेना, एप्लीकेशन है, आप उठाओगे भी तो आप देखोगे यार ये ऑफ है, इसको साइड में रख दोगे। साइड में रखने के बाद दूसरा तरीका सोने का मैं बताऊं, अगर आपको नींद नहीं आ रहा है जेन्युइनली, तो आप सुबह थोड़ा सोच लो, सुबह लेट उठ जाएंगे, आप मेरी वीडियो देखना चालू करो, मेरी वीडियो देखना चालू करो और बुक पढ़ना चालू करो। तो सबसे अच्छा नींद की दवाई ना, मुझे कई बार ऐसे लगता है और बच्चे ही बताते हैं सर नींद की गोली क्या डॉक्टर देंगे, सबसे अच्छी नींद की गोली होती है पढ़ाई करना। अगर आपको नींद नहीं आ रहा ना, आप बुक लेके बैठो, आपको आराम से नींद आ जाएगी, ठीक है। तो एक तो ये है नींद नहीं आ रही, मेरी वीडियो देखनी स्टार्ट कर दो, और दूसरी बात आप बुक ले लो, ठीक है ना, तो ऑटोमेटिकली आपको टाइम पे नींद आ जाएगा। और सिर्फ एक हफ्ते अगर आप ग्यारह बजे सोने लग गए तो देन आप यूज टू हो जाओगे, जब आपको किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ, फोन लॉक कर दीजिए आप, ठीक है ना। आपने ये नहीं देखना किसका मैसेज आ रहा है किसका नहीं आ रहा है, क्या कौन क्या कर रहा है नहीं कर रहा, क्योंकि हर जितने भी आपसे फ्रेंड कनेक्ट है, जितने भी आपसे रिश्तेदार कनेक्ट है, रिजल्ट वाले दिन रिजल्ट सभी पूछेंगे, लेकिन रिजल्ट से पहले बहुत कम ही ऐसे लोग होंगे जो बोलेंगे यार पढ़ ले तेरे पेपर आने वाले हैं, अभी से तैयारी कर ले। ज्यादातर लोग मिलेंगे पढ़ लियो ना, सौ दिन तो बचे हैं, दो घंटे तो पढ़ना है, अभी दो घंटे लगा रहा है, उस टाइम पे चार चार घंटे लगा दियो, तो ऐसे पढ़ाई नहीं होती। समझ में आई बात आपको? तो उस हिसाब से आपको लेके चलना है। तो होपफुली आपको ये सारी चीजें समझ में आ रहा होगा। और जिन बच्चों को लाइव क्लासेस चाहिए, कुछ बच्चे पूछते रहते हैं सर हमारा बुक्स बता दीजिए, तो मैं बुक्स यहीं पे लिख देता हूँ, आ, मैं कमेंट में भी डाल दूंगा। जैसे बिजनेस स्टैट्स की बुक है जेके ठुकराल, एफएम का है आरपी रस्तोगी। मैं कमेंट में सभी का लिंक डाल दूंगा, आप बुक शॉप पे कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा इजीली, दिल्ली में, आउट ऑफ दिल्ली कहीं भी बच्चा हो। मार्केटिंग का है टीएन छावड़ा, एक दो राइटर और है लेकिन मैं कहूंगा टीएन छावड़ा, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा आपका बुक का राइटर है। और कल से मतलब नेक्स्ट जो भी है, अभी बिजनेस स्टैट्स का सेट्स का भी न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है और बिजनेस मैथ्स का भी, सॉरी बिजनेस मैथ्स कह रहा हूँ, आप में तो मैथ्स है ही नहीं ना, और एफएम का भी न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा, ठीक है ना। और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग मैं करवा तो रहा हूँ लेकिन रिकॉर्डिंग दे रहा हूँ उसकी, और ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये सारा का सारा हमारा सिनेरियो चल रहा है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जिस बच्चे को, जैसे कि कुछ बच्चे कहते हैं ना सर हमें लाइव क्लास चाहिए, और कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमें रिकॉर्डेड भी चाहिए, कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमारे डाउट भी हो जाएंगे तो वो सॉल्व कर दो, कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमारे टेस्ट भी हो जाए तो बढ़िया है, कुछ बच्चे बोलते हैं हमारे सर रजिस्टर के ऊपर परफॉर्मेंस भी बता दो, क्या ऐसे कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। अगर ये सारी चीजें चाहते हैं, मैं ऑल्दो यूट्यूब पे कई बार बता चुका हूँ, फिर भी पर्सनली किसी बच्चे को चाहिए तो हमने ये सारे फीचर्स ना हमने एप्लीकेशन पे डाला हुआ है। और हमारा जो है ना कोर्स अभी न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा, जिन बच्चों को ज्वाइन, देखो यूट्यूब पे सारी चीजें होंगी, जिन बच्चों को लगता है कि ये चीजें हो जाए तो बेटर है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। फीस का रहा, बहुत नॉमिनल सा फीस रखा हुआ है, आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उनसे पूछ लीजिएगा, आपको अच्छा खासा डिस्काउंट दे दिया जाएगा एग्जाम से रिलेटेड, क्योंकि आप, अ, कर रहे हो तो आप उनसे बोलिएगा कि सर ने बताया था, तो आपको वहाँ पे डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएगा। और एक ऐसा अमाउंट है जो कि ना कम बोलूँगा ना ज़्यादा बोलूँगा, और ये अमाउंट मैं डिसाइड नहीं करता, मैं बड़ा कंफ्यूज रहता हूँ, आप उनसे बात कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो ये पूरा ना मैंने कुछ सौ दिन का सेमेस्टर वन वाले बच्चे हों, सेमेस्टर तीन वाले बच्चे हों का प्लान बनाया था। तो आप शायद थोड़ा अलर्ट हो जाओ, थोड़ा शायद इस बारे में सोचो। अगर आप टेन परसेंट भी इस मेरे इस प्लान के बारे में सोचोगे ना तो डेफिनेटली आप करोगे कुछ ना कुछ, ठीक है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि जो मैंने बोला बिल्कुल hundred percent, ten percent think about self, आप अपने बारे में सोचें कि भाई ये सही बातें भी हो रही है नहीं हो रही। तो ठीक है, बस मुझे ये बताना था, date sheet आ चुका है, अवेयर हो जाइए, पढ़ने लग जाइए। बुक्स के नाम बता दिए, सेमेस्टर वन का बुक जो है फाइनेंशियल, अब मैंने सेमेस्टर तीन का डिस्कशन किया है, वन के लिए भी मैं अलग से वीडियो बना दूंगा और पांच के लिए भी अलग से, और एक पूरा चैप्टर वाइज भी मैं वीडियो लेके आऊंगा आपके लिए, ठीक है। मिलते हैं, थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। पढ़ते रहिए और अपना टाइम बस आपका अड़तालीस चौबीस घंटे में से सिर्फ ढाई घंटे मैं मांग रहा हूँ, बाकी बीस घंटे आप जो मन में करता है वो करिए। बीस घंटे से बीस से बाईस घंटे बच गए ना, जो मन में करता है, फोन चलाना है फोन चलाइए, कहीं घूमना है घूमना है, जो मर्जी, बस दो से ढाई घंटे दे दीजिए डेली, आपका आगे बहुत अच्छा हो जाएगा, इजी हो जाएगा। और एग्जाम के बाद ना आपका कॉन्फिडेंस आएगा, यार पेपर बड़ा अच्छा गया हमारा, ठीक है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से नई इन्फॉर्मेशन के साथ।